नमश्का स्टुडेंट्स आज हम क्वालिफिकेशन पैक रिटेल टीम लीडर ही नहीं सिर्फ रिटेल सेल्स अजिए या अधर नौसिस में भी इंपॉर्टन्ट है जो एक डिटेल आउटलेट में जो पी ओएस या नॉन पी ओएस एक्विपमेंट्स जो यूज होते हैं वैस के बारे में स्टडी करेंगे अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आए तो प्लीज मेरे चैनल एक एम मनेज्मेंट क्लासिस को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें सो स्टार्ट करते हैं कि पी ओएस और नौन पी ओएस एक्विपमेंट्स क्या होते हैं मैं आपको जानकारी क एक्विपमेंट्स जो पॉइंट ऑफ सेल के लिए नहीं यूज के जाते हैं तो उनी के बारे में हम डिस्कस करेंगे तो स्टार्ट करते हैं पी ओएस एंड नौन पी ओएस एक्विपमेंट्स अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज लाइक शेर और सब्स सिस्टम सो पीओ सिस्टम जो है बैसिकली पियोब सिस्टम किसी भी डिटेल आउतले श्मे ऐसा सिस्टम जहां पर जनली कैश काउंटर के पास रखाग में जहांब हर तरह का कस्टमर जो आता है उसकी रिधोडस साटशा है और वहाँ nordık पे पैमेंट को एकस्ट किया जाता है तो जैसे आप फॉटोग्राफ में देख रहे हो यह point of sale सिस्टम है इसमें क्या है एक screen है screen के इंचे keyboard है keyboard के साथ docket printer है then cashbox है then keyboard है फिर docket printer है इस तरह से यह जो है POS system जहां आप पैसे देते हैं या पेमेंट दी जाती है और आपको समान जो दे दिया जाता है वो है POS system point of sales system जैसे कि आप फोटोग्राफ में भी देख रहे हैं नाव बारकोड scanner POS system के साथ ही attach होता है बारकोड scanner सो बारकोड scanner में क्या है प्रोडक्ट की जो बारकोड है उसको स्कैन करने के लिए प्रोडक्ट की बारकोड को स्कैन करने के लिए ताकि उस पे जो price print हुआ है या प्रोडक्ट की जो detail है वो आपके system में जो already filled है वो हम obtained कर सकें इसी को हम क्या जते हैं बारकोड स्कैनर क्याते हैं तो बारकोड स्कैनर जो हैं अगर आप में से किसी ने नहीं देखा तो जब बैंक्स में स्पीड पोस्ट के लिए भी जाते हैं तो वो लोग क्या करते हैं जो टिकेट लगाते हैं schlickers लगाती है मैं उस पर बारकोड बना विखेंधा है आजकर और मूर्स सभी प्रड़क्स पर बारकोड बने होते हैं आपने देखे हूँ ता देखी ये ओता है बारकोड है 이제 scan और next है हमारे पास Cr buenas the order decía Hammer's Cash है वदstr you you味 युज शुण अमान करी रहा है उसका जो billing होगी वो जब की जाएगी तो वो docket printer के थूँ निकलेगी जिसमें क्या है कि एक bill का जो slip है वो अपने record के लिए retailer रखता है और दूसरा जो है customer को provide की जाती है तो docket printer next है हमारे पास portable data terminal portable data terminal क्या है basically device है data collection के लिए basically bear house में inventory को count करने के लिए product की receipt और expenditure के लिए use किया जाता है तो यह रहा आप देख सकते हैं इसको portable data terminal is a device for prompt product product data collection basically it is used for inventory at bear house for product receipt और expenditure के लिए इसको use किया जाता है then हमारे पास next है electronic shelf leveling system जो shelf होती है display shelf होती है उसमें जो levels किये जाते हैं जो levels होते हैं तो वो जो हैं इस system के दवारा किये जाते हैं तो आप देखेंगे तो इससे क्या होगा electronic shelf level system जो है detailer के दवारा जो जो भी pricing लिखनी होती है product की जो offer price है जो shelf में display किये जाते हैं उसके लिए use किया जाते है तो आप देख सकते हैं electronic shelf leveling system किस तरह से फोटोग्राप में देख सकते हैं किस तरह से वो print करके निकाल रहा है लगा रहा है shelf जो है उसमें उसमें जो level लगता है वो है यह next है pricing gun pricing gun से generally यह जो tool है छोटा सा tool होता है ठीक है detail outlet में level product को price sticker लगाने हैं तो उसके लिए यह use किया जाता है pricing gun आप जैसे देख रहे हैं फोटोग्राप में देखने में कैसी होती है pricing gun shelf check out shelf check out basically क्या है बोलता है self check out को हम assisted check out या self surface check out machine भी बोलते हैं यह क्या provide करता है mechanism for customer to complete their own transaction from a retailer without needing a traditional staff check out तो इसमें क्या होता है कि generally ऐसी machine है जिसमें अगर staff नहीं भी है तब भी एक customer की जो payment है उस machine दवारा की जा सकती है तो जैसे आप देख रहे हैं कि customer खुद ही उसमें से scan कर रहा है यह अभी system area में कम है फोरेंस में ज्यादा applicable होता है तो खुद ही scan किया जाता है और खुद ही payment की जाती है then electronic article surveillance system EAS system EAS system का क्या use होता है जब भी कोई shoplifter अपने product से जिस पर tag लगे हैं तो वो लेकर चला जाता है बहार लेकर तो यह जो machine है यह खुद ही siren खुद ही horan दे देती है जिससे पता चल जाता है कि shoplifting यह चोरी हुई है यह basically electronic surveillance article surveillance system जो है यह exit entry पे ही होते हैं जब भी इसमें से कोई भी customer move on करता है तो यह detect करती रहती है तो basically दो तरखे tag होते है hard tag and soft tag तो उसमें क्या रहता है basically जब आप purchase करते हैं तो वो अपने जो cashier होता है जो cash counter पे होता है अपने POS terminal पे होता है जो person तो वो employee क्या करता है उनके circuit को तोड़ देता है अगर वो circuit नहीं break हो तो आप जब cross करते हो आप जब cross करते हो तो क्या होता है कि वो signal दे देता है कि यहां से चोरी हो रही है अधरवाइस वो signal break होगा तो कोई भी siren यह और नहीं बजेगा ठीक है तो आप देख सकते हैं फोटोगाप देखने में क्यासा होता है यह नव नेक्स्ट है हमारे पास EDC machine electronic data capture machine इस machine को हम swipe machine भी बोला जाता है तो किसी भी credit card या किसी भी card से payment करनी होती है जब तो यह retail outlet में इसका use रहता है तो swipe machine सभी जानते हैं किस तरह से swipe की जाती है तो यह रही पिक्चर में देख सकते हैं swipe machine बार कोड प्रिंटिंग machine बार कोड प्रिंटिंग machine यह वो machine है जिससे बार कोड जिनरेट किये जाते हैं products के लिए next है tag gun tag gun का use generally tag prices और level के लिए use किया जाता है तो tag gun देख सकते हैं किस तरह से रहती हैं जिके किसी product को seal करना है attack करना है तो इसके लिए use की जाती है तो होप आज आपने जो है P.O.S. और not P.E.S. equipment देखे जो generally एक retail outlet में use होते हैं इसके अलावा बहुत सारे display equipment होते हैं जो आप मेरी separate video में अभी तक देख चुके होंगे अगर नहीं देखें तो मेरे channel A.K.M. Management Classes को like, share और subscribe करें और उस video को भी देख सकते हैं थैंक यू